नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। यूपी टेट के लिए सातवां मॉडल पेपर हम देख रहे हैं, तो इससे पहले हमने इसके बाल विकास और हिंदी के प्रश्न देखे थे, तीस तीस टोटल साठ प्रश्न। साइड में बटन पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसी मॉडल पेपर के पर्यावरण और संस्कृत के टोटल साठ प्रश्न। बाकी गणित विषय जो है आप अपना अलग से जरूर तैयार करके रखिएगा, क्योंकि उसमें प्रश्नों में समय ज़्यादा लगता है, इसलिए हम इसमें शामिल नहीं कर रहे हैं, और उसको भी आप साथ साथ में अपनी तैयारी जो है वो कंटिन्यू रखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पर्यावरण के प्रश्नों से एक सौ इक्कीस से कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण और तकनीक है, आपको बताना है। परियोजना, क्षेत्र भ्रमण, जर्नल लिखना किसी भी प्रकार से नहीं है, विचार मानचित्रण। तो बताइए विचार मानचित्रण है क्या? तो आप कहेंगे नहीं, ये भी नहीं है। क्षेत्र भ्रमण और परियोजना कार्य ये दोनों सही हैं, तो आपका आंसर सी वाला एक और दो जो है यहाँ पर सही होगा। एक सौ बाईस प्रश्न है, उस प्रथम महिला का नाम बताना है जो भारत के किसी राज्य के उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बनी थी। मीरा कुमार, लीला सेठ, अंजू जॉर्ज या पूर्व पूर्वी जोशी। आंसर की बात करते हैं तो लीला सेठ आपका सही होगा। भारत की पहली महिला थी जो कि किसी उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बनी थी। 1991 में हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बनी थी। और जो फातिमा बीबी हैं वो भारत की पहली महिला थी जो कि सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनी थी। तो लीला सेठ और फातिमा बीबी दोनों में डिफरेंस जो है वो ध्यान रखिएगा। एक सौ तेईस प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रियाओं पर आधारित जो कौशल हैं उनको बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो कि पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा एक ऐसा कौशल जो है वो नहीं है, ये पूछा गया है। पूर्वानुमान, निर्धारण, निष्कर्ष निकालना या फिर अवलोकन। तो निर्धारण जो है आपका किसी भी प्रकार से कौशल नहीं है जब बात हो रही हो पर्यावरण अध्ययन की, जिसके शिक्षण में से उन प्रक्रियाओं पर आधारित जो कौशल है उनको बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभव जो है उनके केंद्र बिंदु हैं। एक सौ चौबीस प्रश्न, खेल जो हम खेलते हैं प्रकरण के शिक्षण में शिक्षार्थियों की अधिकतम भागीदारिता के लिए इनमें से कौन सी शिक्षण युक्ति है जो अधिक प्रभावी होगी? विभिन्न खेलों के कार्ड, खेल कार्ड बनाना और उन्हें शिक्षार्थियों को दिखाना। बी ऑप्शन है शिक्षार्थी जो हैं उनको भीतर और बाहर खेले जाने वाले विभिन्न खेलों के नाम याद करने के लिए कहना। सब ऑप्शन डायरेक्ट सीधे कट जाएंगे। सी ऑप्शन है शिक्षार्थियों को टेलीविजन पर खेल संबंधी कार्यक्रम को देखने और उस पर आधारित सामान्य परियोजना कार्य बनाना किसी भी तरीके से हेल्पफुल नहीं होगा। डी ऑप्शन एक ही बचा, यही सही होगा कि शिक्षार्थियों को खेल के मैदान में ले जाना और उन्हें अलग-अलग दिनों में अलग-अलग खेल जो है वो खिलाना, यही आपका ऑप्शन जो है आप बिल्कुल सही होगा।
पच्चीस प्रश्न आपका है कि कक्षा तीन के शिक्षार्थियों को हमारे दोस्त पक्षी प्रकरण जो है वो पढ़ाते समय नलिनी नीचे दी गई पद्धतियों का प्रयोग करती है। तो पक्षियों पर आधारित वृत्त चित्र दिखाना जैसे एक हो गया आपका, विभिन्न जो पक्षी हैं उनकी तस्वीर वाले चार्ट का प्रयोग करना और संक्षेप में उनका वर्णन करना, एक ये उपयोग हो गया। एक है कि शिक्षार्थियों को नज़दीक के पार्क में ले जाना और उनसे पक्षियों को ध्यान से देखने के लिए जो है वो कहना। तो नलिनी जो है किस प्रयोजन के लिए सीखने के लिए जो विभिन्न उपागम है उसको यूज़ कर रही है। पहला कह रहा है बहुबुद्धि वाले जो शिक्षार्थी हैं उनकी विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करना या फिर दूसरे शिक्षक और अभिभावक को प्रभावित करना। तो प्रभावित करना उद्देश्य बिल्कुल नहीं होता है। शिक्षार्थियों में तर्क शक्ति का विकास करना, अलग-अलग जो चैप्टर हैं या अलग-अलग विषय हैं उससे तर्क शक्ति नहीं इतनी विकसित होगी। सी भी उतना सही नहीं है। अपनी पाठ्य योजना का पालन करना तो बिल्कुल गलत है। तो जब सी भी नहीं है तो बचा ए ही वाला, बहुबुद्धि वाले जो शिक्षार्थी हैं उनकी विभिन्न आवश्यकताओं को जो है वो पूरा करना, ये जो नलिनी है उसके द्वारा जो प्रयोग किया जा रहा है वो इसमें जो है वो आएगा। एक सौ छब्बीस प्रश्न आपका है कि इनमें से सबसे ठंडा ग्रह जो है वो कौन सा है? यूरेनस, शुक्र, वरुण या बृहस्पति। तो सबसे जो दूर होगा वही सबसे ठंडा होगा। तो सबसे ठंडा ग्रह है आपका वरुण, जिसका इंग्लिश में नाम है नेपच्यून। यही आपका सही होगा। इसी को लेटा हुआ ग्रह। मंगल जो ग्रह है इसको क्या कहा जाता है? तो उसको लाल ग्रह कहते हैं। पृथ्वी को क्या कहा जाता है? नीला ग्रह कहते हैं। एक सौ सत्ताईस है कि आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम जो है वो बसे थे। कहाँ बसे थे? सामा तट में या फिर प्राग ज्योतिष में या पंजाब में या पांचाल में? बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो पंजाब आपका सही होगा। आर्य भारत से बाहर से आए थे और सर्वप्रथम पंजाब में बसे थे। ऋग्वेद में सप्त सैंधव प्रदेश का वर्णन मिलता है। यहाँ सात नदियां सिंधु, सरस्वती, सतलज, व्यास, रावी और झेलम और चिनाब, इनसे घिरा क्षेत्र जो है वो था। इन सब के पहले नाम अलग-अलग थे, जैसे सतलज का सतुद्री था, व्यास का विपासा था, रावी का परुष्णी था, वितस्ता जो है झेलम का था, इस टाइप से। अगला है आपका कि किसमें पौधों का भौतिक रूप और जो बाहरी संरचना है उसका अध्ययन जो है वो किया जाता है। शरीर रचना विज्ञान, फिजियोलॉजी, कोशिका विज्ञान या फाइटोमो फाइटोमॉर्फोलॉजी, कौन सा सही होगा? पौधों का भौतिक रूप और बाहरी संरचना का अध्ययन। आंसर की बात करते हैं इन चार ऑप्शन में से, तो फाइटोमार्फोलॉजी जो है ये वाला आपका ऑप्शन सही होगा। इसमें पौधे के भौतिक रूप, बाहरी संरचना का अध्ययन किया जाता है। और फिजियोलॉजी होता है बी वाला जो ऑप्शन है, इसमें जीवों के कार्य प्रणाली और उनके भागों का अध्ययन किया जाता है। साइटोलॉजी बहुत पूछा जाता है, उसमें कोशिका का अध्ययन किया जाता है।
अगला देखते हैं आपका कौन सा उद्यान है बांग्लादेश के साथ भी अपनी सीमाओं को साझा करता है? सुंदरवन, काजीरंगा, कंचनजंगा या पन्ना? आपको बताना है कौन सा उद्यान है जो कि बांग्लादेश के साथ भी अपनी सीमाओं को साझा करता है। आंसर की बात करते हैं तो आपका सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान जो है वो सही होगा। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान एक टाइगर रिजर्व है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है। ये पश्चिम बंगाल में स्थित है और बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करता है 1987 में। कब? 1987 में इसको यूनेस्को विश्व विरासत सूची में जो है वो शामिल किया गया था। 130 प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में विभिन्न प्रकरण जो है उनमें एक खंड करके देखो को शामिल किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? घर में शिक्षार्थियों को व्यस्त रखना, प्रत्यक्ष हस्तपरक अनुभव उपलब्ध कराना, परीक्षा में निष्पादन को सुधारना, वैज्ञानिक शब्दावली की परिभाषाएं जो है वो सीखना। आंसर की बात करते हैं तो आप क्या कहेंगे? करके देखो जो है इसको शामिल किया गया है क्योंकि प्रत्यक्ष हस्तपरक जो अनुभव होता है ना उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से आप सीखते हैं, यही आंसर सही होगा। 131 प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन में एक अच्छे दत्त कार्य का मुख्य लक्ष्य क्या होना चाहिए? अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना बिल्कुल सही है। प्रभावी अधिगम के लिए पाठ का दोहराना बिल्कुल गलत है। समय का बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना, अच्छे दत्त कार्य से समय का उपयोग नहीं होगा, और भी तो जगह यूज़ कर किया जा सकता है। शिक्षार्थियों को अनुशासन भी अच्छे दत्त कार्य से नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन ए वाला सबसे बेहतर होगा, अधिगम विस्तार के लिए अवसर उपलब्ध कराना। 132 प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य है जिसके पास सबसे लंबा समुद्री तट है? केरल के पास है, गुजरात के पास है, आंध्र प्रदेश के पास है या फिर तमिलनाडु के पास है? बताइए कौन सा सही होगा। तो मुख्य तट रेखा की लंबाई भारत की जो है कितनी है? तो आप कहेंगे इकसठ सौ किलोमीटर है। और सबसे बड़ी तट रेखा जो है वो गुजरात की है, बी वाला आपका ऑप्शन सही होगा, 1214 किलोमीटर है। आंध्र प्रदेश की कितनी है? तो 973 किलोमीटर है। तमिलनाडु की कितनी है? तो 906 किलोमीटर है। आपका ऑप्शन गुजरात जो है यहाँ पर सही होगा। अगला 133 प्रश्न है, निम्नलिखित में से पौधे के किस भाग में कक्षीय कली विकसित जो है वो होती है? फल, पत्ती, शाखा या फिर जड़ें? तो बताइए कक्षीय कली जो है किसमें विकसित होती है? आंसर की बात करते हैं तो शाखा आपका जो है सही होगा। कक्षीय कली एक अंकुर होता है जो कि तने के ऊपरी भाग और पत्ते के द्वारा निर्मित होता है और यही ही है जो अंकुर तने के जो नए भाग होते हैं उनका निर्माण भी करता है। 134 प्रश्न है, उसे चुनिए जो कि अन्य से भिन्न है। पेट्रोल, पैराफिन मोम, ग्रीस, कोयला। तो आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन यहाँ पर पेट्रोल जो है वो सही होगा। पेट्रोल एक तरल ईंधन है जबकि अन्य सभी जो है वो ठोस ईंधन है। क्लियर आपको अंतर इसमें समझ में आ रहा होगा। 135 प्रश्न आपका है कि नेपेंथिस एक ऐसा पौधा है जो मेढकों, कीड़े मकोड़ों और चूहे जैसे जो छोटे जीव हैं उनको अपने अंदर फांस कर खा जाता है। हमारे देश में ये पौधा पाया कहाँ जाता है? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, असम या उड़ीसा? अच्छा प्रश्न है क्योंकि सीटेट में ये काफी पूछा भी जाता है।
बताइए इनमें से कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका मेघालय जो है बिल्कुल सही होगा, बी वाला ऑप्शन। ये पौधा अपनी जो नाइट्रोजन की कमी होता है ना उसको पूरा करने के लिए छोटे कीट जैसे कीड़े मकोड़े, चूहे आदि को खाता है। ये पौधा मुख्यतः भारत में मेघालय में आपको देखने को मिलता है। 136 प्रश्न है आपका कि फुलहर झील भारत के किस राज्य में जो है वो स्थित है? मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन यूपी जो है वो सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में है आपकी फुलहर झील और यूपी के अंतर्गत कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में है आपका। अगला है आपका 137 प्रश्न कि कक्षा में पोषण प्रकरण का परिचय अधिक प्रभावी तरीके से देने के लिए एक शिक्षक को जो पोषक तत्व हैं उनसे भरपूर विभिन्न भोजन के उदाहरण देने चाहिए। श्याम पट पर पाचन तंत्र का आरेख बनाना चाहिए, मानव दांतों का प्रतिरूप दिखाना चाहिए या फिर विद्यार्थियों को अपने टिफिन बॉक्स खोलने और उसके सामग्री भोजन को देखने के लिए कहना चाहिए तथा बाद में शिक्षक को व्याख्या जो है वो करनी चाहिए। कौन सा सही होगा? पहला ही आपका सही हो जाएगा, पोषक तत्वों से भरपूर विभिन्न भोजन के उदाहरण देने चाहिए, ये सबसे बेहतर तरीका हो सकता है। 138 प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में बहने वाली गोमती नदी किस स्थान पर गंगा नदी से जो है वो मिलती है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। गाजीपुर, प्रयाग, कन्नौज या फिर इनमें से कोई नहीं। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य करते रहिएगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न प्रैक्टिस हम करते रहें। आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से तो आपका ऑप्शन गाजीपुर जो है वो सही होगा, जो गोमती नदी है। अगला देखते हैं आपका प्रश्न 139, एक तरफ नदी दे रखी है, एक तरफ सहायक नदी दे रखी है और आपको मिलान करना है कौन सा किससे मैच होगा, गोमती, टोंस, सोन और चंबल। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। सबसे पहले गोमती नदी की बात करते हैं तो आपका नीचे ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है सही जो नदी है यानी सही सहायक नदी जो है इसमें आपका आ जाएगा किसकी, गोमती नदी की। टोंस की सहायक नदी जो है ये आपकी क्या है, बेलन है। सोन की कौन सी है तो आप कहेंगे कुनहड़ है और चंबल की कौन सी है तो ये पार्वती है। यानी कि सभी चारों आमने सामने ही लिखी हुई हैं, सुमेलित ही केवल करना था आपको, तो ए वाला ही ऑप्शन यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। एक चीज़ यहाँ पर ये भी देखिए कि जो, जो आपकी सोन नदी, टोंस नदी है, ये गंगा नदी की जो है वो सहायक नदी है और ये जो है वो अपोजिट साइड से जाकर जो है वो मिलती है, इसलिए ये पूछी जाती हैं। और जो सोन है इसके बारे में ये भी पूछा जाता है कहाँ से निकलती है सोन नदी, तो सोन जो है वो मैकाल पहाड़ी पर अमरकंटक से जो है वो निकलती है। और जो चंबल आपकी है, ये चंबल हो गया और सिंध हो गया, बेतवा हो गया, केन हो गया, ये सब यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। अगला देखते हैं आपका और ये गोमती किसकी सहायक नदी है? तो ये गंगा नदी की सहायक नदी है। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने नदियों की भी सहायक नदी जो है वो पूछ ली है। 140 प्रश्न है कि पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत लंबे समय तक परिरक्षित जो है वो किए जा सकते हैं, क्योंकि चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं, रीजन इसका ये होता है कि कम टेम्परेचर पर रोगाणु जो है वो निष्क्रिय हो जाते हैं, तो यही आपका रीजन जो है वो होगा। 141 प्रश्न है कि नींबू जो है साधारण पानी में डूब जाता है, लेकिन नमकीन पानी में जो है वो तैरता है, इसका क्या रीजन होता है? जानते हैं तैरने का रीजन किससे सीधा लगाया जाता है? तो घनत्व से लगाया जाता है। यहाँ पर चार ऑप्शन दे रखे हैं, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो नींबू साधारण पानी में डूब जाता है पर नमकीन पानी में इसलिए तैरता रहता है क्योंकि जो नमकीन पानी उसका जो घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है किसके कंपैरिजन में, साधारण पानी के। आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सेम चीज़ आपको कहाँ देखने को मिलती है? मृत सागर में देखने को मिलती है, इसीलिए लोग वहाँ उस, उस जो सागर है उसमें डूबते नहीं हैं। ये उसकी नमकीन या उसकी जो लवण क्षमता है उसके कारण आपको देखने को मिलता है। 142 प्रश्न है आपका कि पुरा वनस्पति बीरबल साहनी संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? आगरा, कानपुर, लखनऊ या फिर झांसी। आंसर की बात करते हैं तो ये आपका लखनऊ में है पुरा वनस्पति बीरबल साहनी संस्थान। अगला आपका एक एक सौ तिरालीस प्रश्न है, सिपकीला प्रसिद्ध पर्वतीय दर्रा जो है वो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, सिक्किम में या फिर हिमाचल प्रदेश में? तो सिपकीला जो है आपका पर्वतीय दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। डी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। यहाँ से क्वेश्चन जो हाल ही में पेपर हुए थे उनमें भी पूछा गया था, दर्रे आपको आने चाहिए। तो चौवालीस प्रश्न है, नेपेंथिस जो पादप है उनका एक ऐसा विशिष्ट प्रकार है जो चूहों, मेढक, कीड़े मकोड़े का शिकार करता है। इस पादप से एक विशेष गंध निकलती है जो इन जीवों को अपनी ओर आकर्षित करती है। तो हमारे देश में ये पादप कहाँ पाया जाता है? अभी क्वेश्चन ऊपर भी आया था, वहां पर मैंने बताया था मेघालय में जो है ये पाया जाता है। अगला 145 प्रश्न है, भारत में समृद्ध वनस्पति जात और प्राणी जात के बारे में पढ़ाने के बाद विद्यालय द्वारा प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ले जाया जाता है। ये जो है डैश में विद्यार्थियों की सहायता करेगा, किसमें करेगा ये आपसे पूछा गया है। पहला कह रहा है पर्यावरण संरक्षण के लिए जो कौशल है उनका विकास होगा, बाहरी भ्रमण से दोस्तों के साथ मजा लेने, काट दीजिए ऑप्शन, प्रकृति के साथ प्रकृति के प्रति सम्मान विकसित करने हो सकता है पर यहाँ पर उद्देश्य नहीं आएगा। कक्षीय जो अधिगम है उसको वास्तविक जीवन से जोड़ना बिल्कुल ये सही होगा आपका। सी वाला तो कट ही गया था। पर्यावरण संरक्षण के लिए कौशल का विकास नहीं होता, उसके प्रति जागरूकता भले हो सकती है तो ये भी कट जाएगा। मेन उद्देश्य क्या हो जाएगा, कक्षीय जो अधिगम है उसको वास्तविक जीवन, वास्तविक जो स्थिति उनके साथ जोड़ना।
146 प्रश्न, कक्षा पाँच का समीर अक्सर समय पर पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका के पास दत्त कार्य जमा नहीं कराता है, इससे निपटने का सर्वोत्तम सुधारात्मक उपाय क्या हो सकता है? अनियमितता के कारण पता करना और समीर का परामर्श देना, बिल्कुल यही सही हो जाएगा। उसकी अनियमितता के बारे में नोट लिखना कोई फायदा नहीं है। विषय में प्रधानाचार्य को सूचित करें, कोई फायदा नहीं है। खेलकूद की कक्षा में जाने से रोक दें, कोई फायदा नहीं है। एक सौ सैंतालीस प्रश्न, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन विषय भारतीय संविधान के अंतर्गत किस सूची में जो है वो शामिल है? यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। कोई एक पर्टिकुलर सूची दी जाएगी और पूछा जाएगा वो राज्य सूची में आती है, संघ सूची में आती है, समवर्ती सूची में आती है या अवशिष्ट सूची में आती है। अभी जो हाल में पेपर हुए हैं, जैसे पेट का पेपर हुआ है, जूनियर एडिट का पेपर हुआ है, कुछ चीज़ें उससे भी देखिए कि कैसे कैसे पूछी गई है। आंसर की बात करते हैं तो समवर्ती सूची आपका सही होगा, चाहे वो जनसंख्या नियंत्रण हो, चाहे वो परिवार नियोजन हो, ये दोनों विषय केंद्र और राज्य दोनों का मिला जुला उसमें सहयोग होता है, समवर्ती सूची में आते हैं। समवर्ती सूची में उन विषयों को शामिल किया जाता है जो केंद्र और राज्य दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। एक सौ अड़तालीस प्रश्न है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? कावेरी नदी पर, कृष्णा नदी पर, गोदावरी नदी पर या फिर सिंधु नदी पर? बताइए, अच्छा प्रश्न है, कौन सा सही होगा? तो नागार्जुन में वर्ड देखिए, पकड़िए कौन सा है, तो अर्जुन वर्ड है। अर्जुन, श्री कृष्ण अर्जुन, ऐसे ही नाम आपको हमेशा सुना होगा, तो श्री कृष्ण से कृष्ण यहाँ पर पकड़ लीजिए, तो यहाँ पर अर्जुन, यहाँ पर कृष्ण, कृष्णा नदी पर जो है आपका नागार्जुन सागर बांध है, आप आसानी से याद रख सकते हैं। 149 प्रश्न सेकंड लास्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य के वन क्षेत्र का प्रतिशत अनुपात सबसे ज्यादा है? जम्मू कश्मीर, हरियाणा, मिजोरम या असम? बताइए कौन सा सही होगा। तो आंसर की बात करते हैं तो मिजोरम का जो है सबसे ज्यादा है, ये आपका ऑप्शन सही होगा। 150 प्रश्न आपका है, निम्नलिखित जो राजधानी रेलगाड़ी है उनमें से कौन सी सर्वाधिक लंबी दूरी तय करती है? अभी सबसे लास्ट में क्वेश्चन हम अलग से जो है वो पूछेंगे। तो दो चार तीन तीन Chennai central, Trivandrum central, Dibrugarh town या बंगलुरु सिटी जंक्शन का त्रिवेंद्रम सेंट्रल 2431 जो है वो सही होगा, जो कि सर्वाधिक लंबी दूरी तय करती है। बढ़ते हैं अब हमारे संस्कृत के प्रश्नों की तरफ। तो संस्कृत में सेम जैसे हमने गद्यांश पद्यांश हिंदी का जो था, आज जो हिंदी के प्रश्न कराए थे उसके हटा दिए थे क्वेश्चन, सेम वैसे ही यहाँ पर जो स्टार्टिंग में गद्यांश आता है उसको हटाकर डायरेक्ट प्रश्न जो है वो देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न संस्कृत का, नाटक मत प्रकरणम किस ग्रंथ से उद्धृत है? साहित्य दर्पण, दशक, दस रूपक या नाट्यशास्त्र या अभिज्ञान शाकुंतलम, कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से, तो साहित्य दर्पण आपका जो है वो सही होगा। साहित्य दर्पण जो है ये आपका संस्कृत भाषा में लिखा गया साहित्य विषयक ग्रंथ है, जिसके रचयिता कौन है? तो पंडित विश्वनाथ हैं। उसके अलावा जो दस रूपक है ये आपका नाट्य के जो दस रूप हैं उनके लक्षण, उनकी विशेषताओं का प्रतिपादन करने वाला ग्रंथ है। दस रूपक जो है इसमें कुल चार अध्याय हैं जिन्हें आलोक कहा गया है। नाट्य शास्त्र की बात करें तो इन नाटकों के संबंध में शास्त्रीय जानकारी है उसको नाट्य शास्त्र कहते हैं, और इस जानकारी का सबसे जो पुराना ग्रंथ है वो श्री नाट नाट्य शास्त्र के नाम से जाना जाता है। इसके रचयिता कौन थे? तो भरत मुनि थे।
अभिज्ञान शाकुंतलम महाकवि कालिदास जो हैं उनका विश्वविख्यात नाटक है। इसमें राजा दुष्यंत और शकुंतला के विवाह, विरह, प्रणय, प्रत्याख्यान और पुनर्मिलन ये सभी से संबंधित कहानी जो है वो बताई गई है। अगला है आपका उच्चारणे वायौ अल्पोपयोगः निगद्यते महाप्राणा, आतः, अल्पप्राणा या स्वरितः। तो कौन सा सही होगा? आप कहेंगे अल्प प्राण सही होगा। जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से कम हवा निकले उसे हम कहते हैं क्या? अल्प प्राण। अगला एक सिक्सटी एट, कस्मिन् माहेश्वर सूत्रे अकारस्यापि इत संज्ञा भवति। तो बताइए कौन सा सही होगा? आंसर की बात करते हैं तो आपका लड़ सूत्रे जो है सही होगा। अगला देखते हैं आपका, इसमें पूछा गया था कौन सा माहेश्वर सूत्र, तो लड़ सूत्र हो जाएगा। सिक्सटी नाइन है, संस्कृत वर्णमालायाम कति वर्णा? तैतीस, सैतालीस, बयालीस या नौ। संस्कृत वर्णमाला में आए कितने वर्ण हैं ये आपसे पूछा गया है। आंसर की बात करते हैं तो आंसर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से बयालीस वर्ण हो जाएंगे, क्योंकि जब हम इन्हें स्वर और व्यंजन में बांटते हैं तो आपका जो स्वर है उनकी संख्या जो है वो नौ होती है, जो व्यंजन है उनकी संख्या जो है आपकी होती है तैतीस। तो इस टाइप से तैंतीस और नौ आप जोड़ेंगे तो तैंतीस में दस जोड़ेंगे तो तिरालीस होगा, एक कम कर देंगे तो बयालीस होगा। और तैंतीस व्यंजनों में पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं, चार अंतस्थ होते हैं, चार ऊष्म होते हैं। सत्तर प्रश्न है, नृणाम नृषु व ब्राह्मणा श्रेष्ठः इत्यस्मिन् प्रयोगे केन सूत्रेण सप्तमी। वैसे एक चीज़ यहाँ पर यह भी ध्यान दीजिएगा कि जैसे यहाँ पर प्रश्न ही आपको संस्कृत में दे रखा है, इस टाइप से संस्कृत में प्रश्न अधिकतर सीटेट में पूछा जाता है और जब आपके यूपी टेट में परीक्षा में पेपर में आता है तो आपको हिंदी में ये प्रश्न देखने को मिलता है। पर अगर आप संस्कृत में ही समझने की आदत डाल लेंगे तो फिर हिंदी में तो आप चुटकियों में कर लेंगे। तो समझने का प्रयास कीजिए कि प्रश्न पूछ क्या रहा है। बाकी अगर हिंदी में आएगा तो आपके लिए और ही आसान होगा। तो इन बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो यतश्च निर्धारणम ये आपका सही होगा। जब किसी वस्तु के अपने समुदाय से किसी विशेषण द्वारा कोई विशेषता दिखलाई जाती है तब आपका समुदायवाचक शब्द षष्ठी अथवा सप्तमी विभक्ति जो है उसमें प्रयोग होता है। अगला देखते हैं आपका सेवेंटी वन कि पुरुषाः कति विधः, एकादश विधः, षड्विधः, द्विविधः या त्रिविधः। तो आंसर की बात करते हैं तो पुरुषा जो है वो के तीन टाइप्स होते हैं, तो त्रिविधा आपका सही होगा, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। सेवेंटी टू प्रश्न आपका है कि हीने इति सूत्रेण का विभक्ति, आपको बताना है कौन सी इसमें विभक्ति होगी, पंचमी, चतुर्थी, तृतीया या द्वितीया। आंसर की बात करते हैं तो आपका द्वितीया विभक्ति यहाँ पर जो है वो सही होगा।
73 प्रश्न है, अहम दुग्धम पिबामी वाक्य के रेखांकित शब्द का लंग लकार में रूप जो है वो क्या होगा? यानी कि पिबामी का जो है वो पूछा गया है। बताइए, आप पिबत होगा, आप पिबन होगा, या फिर आप पिबम होगा, या आप पिबाहा होगा। इस टाइप से चार ऑप्शन दे रखे हैं। आंसर की बात करते हैं, आपका होगा आप पिबम, सी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। लट लकार, लट नहीं लंग लकार, उत्तम पुरुष एक वचन का रूप होगा आपिबम। और ये जो पिबामी दे रखा है ये आपका लट लकार में दे रखा है, उत्तम पुरुष एक वचन का। यहाँ पर धातु कौन सी है? तो पा धातु है। अगला देखते हैं आपका 74 प्रश्न, निम्नलिखित में से विधिलिंग लकार का रूप जो है वो कौन सा है? पठतु है, पश्येत है, तिष्ठानी है या अपिबत है? आंसर की बात करते हैं तो आपका पश्येत जो है वो सही होगा। पश्येत रूप जो है वो द्रस धातु देखना अर्थ के लिए विधिलिंग लकार प्रथम पुरुष में आपका पश्येत जो है वो बनेगा। चलेगा कैसे? तो पश्येत पश्येताम पश्येयुः। 25 है, इनमें क्रोध सूचक अव्यय कौन सा नहीं है? चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा सही होगा। तो आपका हंत जो है वो सही होगा। हंत आपका क्रोध वाचक में नहीं आता है, बाकी आ, हम, दुम ये सभी जो है वो आते हैं। अच्छा, आपका हंत किसमें आता है फिर? हंत आपका आता है शोक सूचक जो वाक्य है उसमें। 76 है, इनमें जो है वो संबंध संबोधन सूचक कौन सा जो है वो नहीं है? आई, अहो, अय या भो, बताइए कौन सा सही होगा। इसमें आपका जो संबोधन सूचक है अहो जो है वो नहीं है, क्योंकि अहो जो है आपका विस्मय सूचक अव्यय शब्द में जो है वो आएगा। 77 प्रश्न है, परिवदति में उपसर्ग जो है वो क्या होगा? प्रा, परि, प्रति या उप, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो परि उपसर्ग है, बी वाला आपका ऑप्शन सही होगा। अगला आपका है, इसको ब्रेक करेंगे तो परि प्लस वदति करके जो है वो बनेगा। 78 है, उपगम्य इत्यस्मिन् पदे प्रत्ययः प्रयुक्ता, आपको बताना है कौन सा जो है वो यहाँ पर प्रत्यय जो है वो होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर की बात करते हैं, आपका लेप प्रत्यय होगा, क्योंकि इसमें या सेच बचता है, या देख रहे हैं यहाँ पर है भी, तो बस यही आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा। 79 है, इनमें से नपुंसकलिंग का उदाहरण कौन सा नहीं है? जलम दुग्धम फलम देवाः, बताइए कौन सा सही होगा, कौन सा नहीं है पूछा गया है। आंसर की बात करते हैं तो देवाः आपका किसी भी प्रकार से नपुंसकलिंग में नहीं आएगा, पुरुष जाति पुल्लिंग शब्द में जो है आ जाएगा। 80 प्रश्न है, पितरौ स्व नगरम गच्छता, यहाँ पितरों में वचन जो है वो कौन सा है? एक वचन, द्विवचन, बहुवचन या इनमें से कोई नहीं? आंसर की बात करते हैं तो आपका द्विवचन जो है वो सही हो जाएगा। अगला आपका 81 प्रश्न है कि त्वया पत्रम लिख्यते वाक्य का कृतवाच्य आपको बताना है। तो बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है वो सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन स्वयं पत्रम लिखसी जो है आपका सही होगा। त्वया पत्रम लिख्यते पूछा गया था, इसका कर्तवाच्य। और जो यहाँ पर सेंटेंस दे रखा है ये आपका कर्मवाच्य में जो है वो दे रखा है। और जब चेंज करते हैं तो इस चीज का ध्यान रखिएगा कि कर्ता में प्रथमा, कर्म में द्वितीया और क्रियाकर्ता के अनुसार जो है इसमें लगती है। इसीलिए आपका यहाँ पर त्वया जो है उसका त्वम चेंज हुआ है और लिख्यते का लिखसी चेंज हुआ है। 82 है आपका जसत्व संधि का सूत्र क्या होगा? झलाम जसवंते खरिच होगा, तोरली होगा या इष्टु नाष्टु, बताइए कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो जसत्व का होता है तो झलाम जसवंते सही हो जाएगा। अगला आपका है लघु सिद्धांतानुसारम समासः कथिता, पंचधा, चतुर्धा, त्रिधा या द्विधा। तो आप क्या कहेंगे? लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार समास कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। ए वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। पांच प्रकार के जो होते हैं वो होते कौन से हैं? केवल समास, अव्ययीभाव समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास। 84 प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन जो है आपको छांटना है। हिरासा का विलोम विकास है, स्वाधीना का विलोम पराधीन है, समता का विलोम असमता है और शीतम का विलोम उष्णम है। तो बताइए इसमें से गलत कौन सा है? प्रश्न में क्या कह रहा था कि गलत जो है वो छाटिए, तो सी वाला यहाँ पर गलत है। समता का विलोम असमता नहीं होता है, समता का विलोम होता है विषमता। तो आपका यहाँ पर ये गलत दे रखा है। अगला है 85, जिनका अर्थ एक समान होता है वे शब्द कहलाते हैं, तत्सम कहलाते हैं, विलोम कहलाते हैं, पर्यायवाची कहलाते हैं, तद्भव कहलाते हैं। कौन सा सही होगा? तो आप कहेंगे जिनका अर्थ एक समान होता है उसे कहते हैं पर्यायवाची या कहते हैं समानार्थी। अगला 86 है धवल जो है इसके बारे में बताना है कि इसका अर्थ कौन सा होगा। उजाला होगा, चोरी होगा, कोरा होगा, मामूली होगा। तो धवल जो है इसका अर्थ होता है उजाला, निर्मल, स्वच्छ। तो यहाँ पर उजाला दे रखा है तो बस ए वाला सही हो जाएगा। चोरी जो है इसका अर्थ ठगी, चुराने की क्रिया। कोरा का अर्थ होता है मूर्ख, गुणहीन हो गया या बिल्कुल ताजा भी इसका अर्थ होता है, नया भी होता है। मामूली का अर्थ क्या होता है? तो साधारण होता है, औसत दर्जे का भी होता है। निशांत से रास्ता पूछता है, इसका संस्कृत में क्या बदलेंगे आप? तो निशांतात पंथानम पृच्छति या निशांतम पंथानम पृच्छति, ऐसे करके चार हैं। सी वाला नहीं, बी वाला आपका एकदम सही है, निशांतम पंथानम पृच्छति ये सही होगा। अकथितम चा सूत्र के अनुसार पृच्छ धातु अर्थ में द्वितीय विभक्ति होती है। यहाँ पर जो निशांत है वो सेकेंडरी हो जाएगा, पंथानम प्रधान कर्म है। 88 शब्द शुद्ध शब्द क्या है? निरोगः, परीक्षा, पत्नी, श्रीमती, कौन सा शुद्ध है? शुद्ध बताइए।
आंसर की बात करते हैं तो आपका यहाँ पर श्रीमती शुद्ध लिखा हुआ है, बाकी सब गलत लिखा हुआ है। निरोगा जो है ये भी आपका गलत है। वैसे श्रीमती तो गलत है ना, ता में छोटी की नहीं, छोटी नहीं बड़ी ही लगती, सही है, डी वाला ही सही है, श्रीमती जो है आपका डी वाला सही है, बाकी यहाँ पर गलत है। परीक्षा, पत्नी, ये सब गलत लिखा है। चलिए देखते हैं 89 प्रश्न, जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना होती है वहाँ पर अलंकार कौन सा होता है? उपमा होता है, उत्प्रेक्षा होता है, रूपक होता है या फिर निदर्शना होता है, कौन सा सही होगा? तो जब बात होगी कि ऊपर वाले अच्छा प्रश्न में ये किसी को कंफ्यूजन ना हो तो पत्नी लिखा कैसे जाता है वो भी यहाँ पर लिख देते हैं, इस टाइप से लिखा जाता है आपका। परीक्षा जो है राम में बड़ी की मात्रा लगती है आपकी, और जो निरोगा है ये नाम में बड़ी की मात्रा लगती है तो निरोग आपका हो जाता है। कोई कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना होती है वहाँ पर अलंकार आपका होता है उत्प्रेक्षा अलंकार, यही आपका सही हो जाएगा। कोई एक एग्जाम्पल भी याद रख सकते हैं। अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न देखते हैं, इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं। प्रश्न आपका है, छात्रः स्वहृदयस्य विचारान् कया भाषया सरलतया प्रकटीकर्तुं समर्था भवति। आपको बताना है कौन सा सही होगा। इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से अभी तक ना जुड़े हो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। डी वाला आपका आंसर है मातृभाषया। छात्र अपने हृदय अथवा जो मन के विचार हैं, प्रश्न में क्या कह रहा था, छात्र स्वहृदय से, तो अपने हृदय या मन के विचार हैं, विचारान कया भाषया सरलतया प्रकटीकर्तुम समर्था, यानी कि जो अपने हृदय है, अपने मन के विचार, अपने भाव को किस भाषा में आसानी से अभिव्यक्त कर सकता है। सरलता मतलब आसानी से, प्रकटीकर्तुम मतलब प्रकट कर सकता है, समर्थ है मतलब किसमें बता सकता है, तो आप क्या कहेंगे मातृभाषा में कर सकता है, आपका मातृभाषा यहाँ पर सही हो जाएगा, डी वाला आंसर हो जाएगा। सभी प्रश्न हुए समाप्त। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, जैसा कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं, तो ये प्रश्न आपके लिए है जिसका आंसर आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है। बस एक दिन और शेष है आपके पेपर के लिए, तो उम्मीद करते हैं आपने अच्छे से अच्छी तैयारी कर ली होगी। ये सभी को एडवांस में पेपर के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। ये प्रश्न है जिसका आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा। 1992 में पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित पहला पृथ्वी सम्मेलन किस शहर में जो है वो हुआ था? Copenhagen, Rio de Janeiro, Washington या स्टॉकहोम? एबीसीडी में से कौन सा सही होगा अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में बताइएगा। लाइव टाइमिंग दो है, दोपहर के तीन बजे, शाम के आठ बजे, तो लाइव आकर भी वीडियो आप देख सकते हैं, प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।